Good morning students. How are you all? Hope you all are safe and sound at your place and doing great. Today we will read our chapter number three बस की यात्रा। हम पांच मित्रों ने तय किया कि शाम चार बजे की बस से चलें। हम पांच दोस्तों ने एक साथ मिलकर यह तय किया कि हम शाम को चार बजे बस से चलेंगे। पन्ना से इसी कंपनी की बस सतना के लिए घंटे भर बाद मिलती है। पन्ना जो जगह का नाम है से इसी कंपनी की बस, जिस कंपनी की बस में वो आए थे उसी की बस सतना के लिए घंटे भर बाद उनको मिले, मिलेगी। मिलती है जो जबलपुर की ट्रेन मिला देती है, जो जबलपुर वाली, जबलपुर जाने वाली ट्रेन से मिला देती है, मतलब वहाँ ले जाकर छोड़ देती है। सुबह घर पहुँच जाएंगे। मॉर्निंग में हम लोग घर पहुँच जाएंगे, सुबह होते होते पहुँच जाएंगे। हम में से दो को सुबह काम पर हाजिर होना था, इसीलिए वापसी का यही रास्ता अपनाना ज़रूरी था। मतलब सबको ऑफिस जाना होता है, उनको भी अपने ऑफिस में काम था और अटेंडेंस देनी थी मॉर्निंग में, तो उन्होंने यही रास्ता अपनाया अपने जाने के लिए। लोगों ने सलाह दी कि समझदार आदमी इस शाम वाली बस में सफ़र नहीं करते। लोगों ने बोला कि जो समझदार है वो अभी जो ये रात को बस जा रही है शाम वाली, इसमें सफ़र नहीं करती। क्या रास्ते में डाकू मिलते हैं? उसको लेखक को चिंता हुई कि ऐसा क्यों बोल रहे हैं कि समझदार व्यक्ति रात को इस सब बस में सफ़र नहीं करता। तो उन्होंने पूछा, क्या रास्ते में डाकू मिलेंगे? नहीं, बस डाकिन है। तो किसी ने बोला, नहीं नहीं, ये बस ही डाकिन है। बस को देखा तो श्रद्धा उमड़ पड़ी। बस को देखा, उसकी जो जीर्ण शीर्ण अवस्था थी उसको देखकर उनके मन में क्या श्रद्धा आ गई। खूब वयोवृद्ध थी, मतलब बहुत बूढ़ी हो चुकी थी, सदियों के अनुभव के निशान लिए हुए थी। भाई बार बार जगह जगह चोट के निशान थे, इससे लगता है कि बहुत सदियों के इसको अनुभव है। लोग इसलिए इससे सफ़र नहीं करना चाहते हैं कि वृद्धावस्था में इसे कष्ट होगा। मतलब लोग इसलिए इसमें सफ़र नहीं करना चाहते कि बुढ़ापे में इसको परेशानी होगी। यह बस पूजा के योग्य थी। भाई पुरानी हो गई थी, बूढ़ी बस थी तो पूजा के योग्य थी। उस पर सवार कैसे हुआ जा सकता है? भाई अभी ये इतनी ऐसी अवस्था में है कि इस पर सवार होकर सवारी नहीं की जा सकती है। बस कंपनी के एक हिस्सेदार भी उसी बस में जा रहे थे। जो बस की कंपनी थी उसके जो पार्टनर थे वो भी उसी बस में जा रहे थे। हमने उनसे पूछा, यह बस चलती भी है? लेखक ने उनसे पूछा कि क्या ये बस चलती भी है? वह बोले, चलती क्यों नहीं है जी, अभी चलेगी।
हमने कहा, वही तो हम देखना चाहते हैं। अपने आप चलती है यह? हाँ जी, और कैसे चलेगी? लेखक को लगा कुछ धक्का वक्का लगाना पड़ेगा, अब ये अपनी ऐसी अवस्था में अपने आप कैसे स्टार्ट होके चल पड़ेगी? नहीं चल सकती। तो उन्होंने उसी व्यंग में उसको पूछा कि क्या ये अपने आप चलेगी? तो जो पार्टनर था वो बोला हाँ जी, और कैसे चलेगी? गजब हो गया, ऐसी बस अपने आप चलती है। लेखक को बड़ा आश्चर्य हुआ। उन्होंने बोला, क्या ऐसी बस भी अपने आप चलती है? हम आगा पीछा करने लगे, मतलब जाए नहीं जाए, जाए नहीं जाए, ऐसे हम करने लगे। डॉक्टर मित्र ने कहा, डरो मत, चलो, बस अनुभवी है। जो डॉक्टर थे, एक मित्र थे उनके साथ में, उन्होंने बोला, डरो मत, चलो, इनको तो बस को तो अनुभव है, ये तो अनुभवी है। नवी नई नवेली बसों से ज़्यादा विश्वसनीय है। भाई जो नई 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 बसें होती हैं उनका क्या भरोसा, खराब हो जाए, ये तो अनुभवी बस है, इसका तो भरोसा है। हमें बेटों की तरह प्यार से गोद में लेकर चलेगी। जैसे एक माँ अपने बच्चे को गोद में लेके धीरे धीरे जैसे नहीं हिलाती है कि कहीं इसको चोट लग जाएगी, धीरे धीरे, बोला वैसे ही लेकर जाएगी। हम बैठ गए। जो छोड़ने आए थे वे इस तरह देख रहे थे जैसे अंतिम विदाई दे रहे हों। मतलब जो छोड़ने आए थे उनको भी चिंता हो रही थी कि भाई बस अभी रात का समय है, बस इनको लेके जा रही है, पता नहीं पहुंचेगी नहीं पहुंचेगी, कहाँ ख़राब होगी, क्या होगा। तो मतलब उनको ऐसे लग रहा था कि जो आए हैं छोड़ने वो अंतिम गुड बाय कर रहे हैं, उनको लास्ट जो विदाई होती है वो दे रहे हैं। उनकी आंखें कह रही थी, आना जाना तो लगा ही रहता है, आया है सो जाएगा, राजा रंग फकीर, आदमी को कूच करने के लिए एक निमित्त चाहिए। मतलब वो बोल रहे थे कि जो ज़मीन पे आया है उसको तो भगवान के पास जाना ही है, जिसने जन्म लिया है वो तो मरेगा ही, भले ही चाहे वो राजा हो, रंग हो या फ़कीर हो, कोई भी हो, और आदमी को तो मरने के लिए एक कोई निमित्त चाहिए ही, बिना निमित्त के तो वो मर नहीं सकता। इंजन सचमुच स्टार्ट हो गया, मतलब इंजन सच में स्टार्ट हो गया, ऐसा जैसे सारी बस ही इंजन है। मतलब इतनी ज़ोर से घर घर आवाज़ करके वो स्टार्ट हुआ कि जो बस में जितने लोग बैठे थे उन सबको लगा कि हम सब इंजन में ही बैठे हैं और हम इंजन के भीतर बैठे हैं। कांच बहुत कम बचे थे, जो बचे थे उनमें हमें बचना था, उनसे हमें बचना था। मतलब ऐसी अवस्था में उस गाड़ी के कांच थे कि अगर आप उसको छू जाओ तो आपको चोट लग जाएगी, हवा आए तो वो आप पे गिर सकते हैं, कुछ टूट के गिर गए हैं, कुछ इधर उधर हो गए हैं, मतलब बहुत बुरी हालत में थे। हम फ़ौरन खिड़की से दूर से रख गए। मतलब जो लेखक है वो खिड़की की सीट पे बैठा था, हम लोग चाहते हैं ना कि जब बस में बैठे तो खिड़की की सीट मिल जाए, हवा आएगी। लेकिन जब उसने देखा कि वो कांचों की हालत बहुत बुरी है, अगर थोड़ा भी अगर लेखक उसकी तरफ़ डिगा तो वो कांच सारे लेखक के चुभ जाएँगे। तो लेखक अपने आप को थोड़ा अंदर की तरफ़ खिसका लेता है। इंजन चल रहा था, हमें लग रहा था कि हमारी सीट के नीचे इंजन है। मतलब इंजन जब स्टार्ट हुआ तो इतनी भयंकर वाली आवाज़ कर रहा था कि उसको ऐसे लग रहा था कि उनके नीचे वाली सीट पर ही इंजन है। बस सचमुच चल पड़ी, सच्ची में बस चल पड़ी और हमें लगा कि यह गांधी जी के असहयोग और सविनय अवज्ञा आंदोलन के वक्त अवश्य जवान रही होगी, क्योंकि उसका एक भी पुर्जा आपस में सहयोग करने को आतुर नहीं था। उसका एक भी पुर्जा एक दूसरे का सहयोग नहीं कर रहा था। असहयोग का आंदोलन चल रहा था, जो गांधी जी के द्वारा चलाया गया था आंदोलन, आप सबको याद ही होगा। उस बस की हालत भी वैसी हो रही थी कि उसके सारे पुर्जे असहयोग आंदोलन कर रहे थे। उसे ट्रेनिंग मिल चुकी थी। हर हिस्सा एक दूसरे से असहयोग कर रहा था। हर हिस्सा दूसरे हिस्से से असहयोग कर रहा था। पूरी बस सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौर से गुजर रही थी। सीट का बॉडी से सही असहयोग चल रहा था। कभी लगता सीट बॉडी को छोड़कर आगे निकल गई है, कभी लगता कि सीट को छोड़कर बॉडी पीछे आगे भागी जा रही है। आठ दस मील चलने पर सारे भेदभाव मिट गए। यह समझ में नहीं आता था कि सीट पर हम बैठे हैं या सीट हम पर बैठी है। मतलब ऐसी हालत हो गई कि पता ही नहीं चल रहा कि हम सीट की, सीट पे बैठे हैं या सीट हमारे ऊपर बैठी है। एकाएक बस रुक गई। मालूम हुआ कि पेट्रोल की टंकी में छेद हो गया है। अब बस रुक गई। सबने पता किया क्या हुआ, बस क्यों रोकी, बस क्यों रोकी, तो बताया कि पेट्रोल की टंकी में छेद हो गया है। ड्राइवर ने बाल्टी में पेट्रोल निकाल कर उसे बगल में रखा और नली डालकर इंजन में भेजने लगा। अब देखो उनके पास जुगाड़ भी है। उन्होंने बाल्टी में पेट्रोल निकाल लिया और बगल में रख दी, अपने बगल में रख दी और उसमें एक नली डालकर इंजन में डाल दी, जिससे इंजन में तेल पहुँचता रहेगा। अब मैं उम्मीद कर रहा था कि थोड़ी देर बाद बस कंपनी के हिस्सेदार इंजन को निकालकर गोद में रख लेंगे। भाई जिस प्रकार से एक माँ अपने बच्चे को दूध पिलाती है, वैसे तो वैसे ही वो इंजन को पेट्रोल पिला रहे थे। तो उनको लगा अब तो ये उसको इंजन को अपनी गोद में ही ले लेंगे, जैसे छोटे बच्चे को लेते हैं, और उसे नलकी से पेट्रोल पिलाएँगे, जैसे माँ अपने बच्चे को, बच्चे के मुँह में दूध की शीशी लगाती है। मतलब लेखक को बड़ा मज़ा आ रहा था ये सब देख के। बस की रफ्तार अब पंद्रह बीस मील हो गई थी। मुझे उसके किसी हिस्से पर हिस्से पर भरोसा नहीं था। ब्रेक हो ब्रेक फेल हो सकते हैं।
मतलब उसके ब्रेक भी फेल हो सकते हैं, स्टीयरिंग टूट सकता है। प्रकृति के दृश्य बहुत लुभावने थे। जब दोनों तरफ़ प्रकृति के दृश्य बाहर बहुत लुभावने थे, क्योंकि गाड़ी बहुत धीरे धीरे चल रही थी उनकी तो वो आराम से अपने प्रकृति के दृश्यों को एंजॉय कर रहे थे साथ में। दोनों तरफ़ हरे भरे पेड़ थे, जिन पर पक्षी बैठे थे। मैं हर पेड़ को अपना दुश्मन समझ रहा था। मतलब लेखक को हर पेड़ अपना दुश्मन लग रहा था। जो भी पेड़ आता, डर लगता कि इससे बस टकराएगी। मतलब जब भी कोई पेड़ आता तो लेखक डर जाते कि कहीं बस इससे टकरा ना जाए, कहीं बस इससे टकरा ना जाए। वह निकल जाता तो दूसरे पेड़ का इंतज़ार करता। मतलब एक बार पेड़ निकल गया तो ऐसा लगता चलो ये तो चला गया, अब दूसरा पेड़ कब तक आएगा। झील दिखती तो सोचता कि इसमें बस गोता लगा जाएगी। मतलब झील दिखती तो ऐसा लगता अब तो बस इसमें गिर जाएगी और गिरेगी तो गोता तो लगाएगी। एकाएक फिर बस रुकी। थोड़ी देर में फिर वापस रुक गई। ड्राइवर ने तरह तरह की तरकीबें की, पर वह चली नहीं। मतलब ड्राइवर ने बहुत सारा अपना जो तरकीब रोज करता है उसने वो की, लेकिन बस नहीं चली। सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हो गया था। कंपनी के हिस्सेदार कह रहे थे, बस तो फ़र्स्ट क्लास है जी, यह तो इत्तेफाक इत्तेफाक की बात है। मतलब बस तो बहुत अच्छी है, फ़र्स्ट क्लास है, इत्तेफाक की बात है कि आज ये चल नहीं रही है। सीन चांदनी में वृक्षों की छाया के नीचे यह बस बड़ी दयनीय लग दयनीय लग रही थी। मतलब चांदनी जो चांदनी थी वो थोड़ी क्षीण थी और वृक्षों की छाया थी, उसके नीचे ये बस खड़ी थी। बहुत दया मतलब एक दयनीय अवस्था में ये बस लग रही थी। लगता जैसे कोई वृद्धा थक कर बैठ गई हो, जैसे बूढ़ी औरत नहीं थक कर बैठ जाती है चलते चलते, वैसे लग रही थी। हमें गलानी हो रही थी कि बेचारी पर लद कर हम चले आ रहे हैं, कि इस बूढ़ी पर हम सारे लद कर चले आ रहे हैं। अगर इसका प्राणांत हो गया तो इसे बियाबान में ही इसकी अंत्येष्टि करनी पड़ेगी। मतलब इसका अंतिम संस्कार भी यहीं बियाबान में ही करना पड़ेगा। हिस्सेदार साहब ने इंजन खोला और कुछ सुधारा। जो पार्टनर थे उन्होंने इंजन को खोला और कुछ सुधार किया, बस आगे चली। उसकी चाल और कम हो गई थी। धीरे धीरे वृद्धा की आँखों में ज्योति जाने लगी, आँखों की ज्योति भी जाने लगी, यानी उसकी लाइटें चलना बंद हो गई। चांदनी में रास्ता टंटोल कर वह रेंग रही थी, मतलब बिना लाइट के बस रात को रोड पर चल रही थी। आगे या पीछे से कोई गाड़ी आती दिखती तो वह एकदम किनारे खड़ी हो जाती और कहती, निकल जाओ बेटी, अब तो वह उम्र ही नहीं रही।
मतलब वो कहती, जैसे एक बूढ़ी औरत नहीं कहती तुम जाओ मैं तो बूढ़ी हूँ धीरे धीरे आऊँगी, वही वाला हाल है कि तुम निकल जाओ, मैं तो, मुझे तो दिखाई नहीं देता, उम्र हो गई है। एक पुलिये के ऊपर पहुँचे ही थे कि एक टायर फिस करके बैठ गया। जब पुलिये के ऊपर पहुँचे तो टायर फिस करके हवा निकल गई उसकी। वह बहुत ज़ोर से हिलकर थम गई। मतलब जब हवा निकली तो बहुत ज़ोर से हिलकर खड़ी हो गई। अगर स्पीड में होती तो उछलकर नाले में गिर जाती। वो धीरे थी तो क्या करती, हिल के और खड़ी हो गई। अगर स्पीड में होती और ऐसे अगर टायर पंचर हो जाए तो वो नाले में गिर जाती। मैंने उस कंपनी के हिस्सेदार की तरफ पहली बार श्रद्धा भाव से देखा। मैंने उस पार्टनर, लेखक ने उस पार्टनर की तरफ श्रद्धा भाव से देखा। वह टायरों की हालत जानते हैं, फिर भी जान हथेली पर लेकर इसी बस में सफ़र कर रहे हैं। भाई पार्टनर को तो बस की पूरी हालत के बारे में अच्छे से जानकारी है, फिर भी अपनी जान जोखिम में डालकर वो इसी बस में सफ़र कर रहे हैं। उत्सर्ग की ऐसी भावना दुर्लभ है। मतलब एक अपनी बस को चलाने के लिए आदमी अपनी जान हथेली पर लेकर उस बस में चढ़ गया, ऐसी भावना देखने के लिए दुर्लभ है। सोचा इस आदमी के साहब साहस और बलिदान भावना का सही उपयोग नहीं हो रहा है। यह आदमी बहुत हिम्मती है और हिम्मत भी बहुत है और साहस भी बहुत है इसमें। भाई बहुत हिम्मत है, साहस है और बलिदान की भी इसमें भावना है। इसे तो किसी क्रांतिकारी आंदोलन का नेता होना चाहिए। मतलब इतना हिम्मत है कि पता था कि इसमें जाएँगे, पता नहीं है बस रात में कहाँ खड़ी हो जाए, कौन से जानवर आ जाए या कौन सी आपदा आ जाए, कौन सी परेशानी आए, पर नहीं, भाई साहब को पता होते हुए भाई साहब इस बस में आ गए, तो इनको तो किसी क्रांतिकारी आंदोलन में जाना चाहिए। अगर बस नाले में गिर पड़ती तो हम सब मर जाते, तो देवता बाहें पसारे उसका इंतज़ार करते। अगर बस उसमें गिर जाती नाले में और हम मर जाते तो वो जो पार्टनर है उसके लिए भगवान अपनी दोनों बाहें फैलाकर उसका इंतज़ार करते। कहते वह महान आदमी आ रहा है जिसने एक टायर के लिए प्राण दे दिए, मर गया पर टायर नहीं बदला। मतलब उसको पता था कि ये टायर की हालत ऐसी है पर टायर नहीं बदला, पर उसके लिए अपने प्राण दे दिए। दूसरा घिसा टायर लगाकर बस फिर चल, मतलब जो उसके पास स्टेपनी थी वो भी पूरी घिसी, पूरा घिसा हुआ जो टायर था वही था। अब हमने वक्त पर पन्ना पहुँचने की उम्मीद छोड़ दी थी। अब हमें किसी भी हालत में ये नहीं लग रहा था कि हम पन्ना कभी पहुँच भी पाएँगे या लेट पहुँचेंगे। पन्ना कभी भी पहुँचने की उम्मीद छोड़ दी थी। पन्ना क्या कहीं भी कभी भी पहुँचने की उम्मीद छोड़ दी थी। लगता था ज़िंदगी इसी बस में गुजारनी है और इसके, इससे सीधे उस लोक में प्रयाण कर जाना है। मतलब उनको ऐसे लग रहा था लेखक को तो अब या तो ज़िंदगी इसी बस में गुजर जानी है या सीधा मर जाएँगे तो भगवान जी के पास पहुँच जाएँगे, लोक का प्रयाण हो जाएगा। इस पृथ्वी पर उसकी कोई मंजिल नहीं है। हमारी बेताबी तनाव खत्म हो गया। हम बड़े इत्मीनान से घर की तरह बैठ गए। चिंता जाती रही, हँसी मजाक चालू हो गया। मतलब उनको थोड़ी देर बाद उस बस की आदत हो गई और उनकी जो चिंता थी वो चली गई और वो घर में जैसे बैठे रहते हैं वैसे धीरे धीरे उस बस में बैठ गए और हँसी मजाक चालू हो गया। उन्होंने हंसना चालू कर दिया। Thank you, have a nice day.